जय हिंद। साल 2021 में आपकी BRO GREF की जो भर्ती आई है, जिसके एडमिट कार्ड की लिस्ट आपकी पोस्टपोन हो चुकी है, अब उसकी नई डेट आपको 20 जुलाई दी गई है। तो क्या वास्तव में 20 जुलाई को जो आपकी लिस्ट है वो आएगी या फिर नहीं? और अगर लिस्ट आती है तो क्या सभी पोस्ट के जो एडमिट कार्ड हैं, जो लिस्ट है वो जारी की जाएगी? ये सब हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इस भर्ती में जो सबसे बड़ी एक वैकेंसी है वो है स्टोर कीपर टेक्निकल की। तो इस पोस्ट की कट ऑफ क्या रह सकती है एडमिट कार्ड की, वो हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जो आपकी मैसन की पोस्ट है, जिसको लेकर काफ़ी कुछ कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहे हैं कि आपकी भर्ती जो है मैसन की होगी या फिर नहीं। इसके अलावा अगर होती है तो क्या इन सभी पोस्ट के साथ में ही मैसन की भर्ती होने वाली है, वो सब हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए देखिए, एक बार जो नोटिफिकेशन आपका स्टार्टिंग में पब्लिश हुआ था उसके बारे में चर्चा करते हैं। प्लीज़ मेरी बात ज़रा ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर इस नोटिफिकेशन में देखिएगा, आपको क्या कुछ कहा गया था कि आपकी जो लिस्ट है वो आपके 30 जुलाई को जारी कर दी जाएगी, लेकिन ये एक्सपेक्टेड था और आपकी लिस्ट जारी नहीं हुई। लेकिन इस नोटिफिकेशन में जो एक मेन पॉइंट आपको नोट करना है वो है पॉइंट नंबर 4 और 5। इसमें आपको क्या कहा गया था कि आपकी जितनी भी पोस्ट हैं, Draftsman, supervisor store, radio mechanic और लैब असिस्टेंट, इनका जो एग्जाम है वो कहाँ पर होगा? ग्रिफ सेंटर पुणे में होगा। इसके अलावा स्टोर कीपर टेक्निकल और डीईएस यानी कि ड्राइवर इंजन स्टडी का जो एग्जाम है वो आपका वेरियस लोकेशन यानी कि अलग अलग यूनिट में होने वाला है। अब यहाँ पर इन्होंने जो चीज़ कही है उससे एक बात क्लियर हो जाती है कि आपकी ये जो पोस्ट है ना, इन सभी पोस्ट के जो फॉर्म की प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है और ग्रिफ ने अपने सेंटर भी बना दिए थे जो कैंडिडेट है उनके कि किस कैंडिडेट का कहाँ पर एग्जाम होना है। इसीलिए उन्होंने ये बात कही थी कि स्टोर कीपर का और डीईएस का जो एग्जाम है वो अलग जगह होगा और इन चारों पोस्ट का जो एग्जाम है वो ग्रिफ सेंटर पुणे में होगा। तो ये बात आपको नोट करनी है कि यहाँ से एक बात क्लियर हो जाती है कि जो ग्रिफ है इन्होंने जो पोस्ट है जितनी भी एडमिट कार्ड की लिस्ट आपकी उन सभी को तैयार कर लिया था और स्टोर कीपर टेक्निकल का और ड्राइविंग इंस्ट्रक्टर जो एग्जाम है वो भी इन्होंने जो अलग अलग यूनिट है वहाँ पर कंडक्ट करने की तैयारी कर ली थी। लेकिन जो पॉइंट नंबर पाँच में इन्होंने एक नई चीज़ कही थी वो ये कही थी कि जो मैसन के आपके कैंडिडेट हैं उन्होंने जो फॉर्म अप्लाई किए हैं वो बहुत ही कम है, यानी कि जो एक मिनिमम क्राइटेरिया होता है BRO GREF का 10 गुना, यानी कि जितनी वैकेंसी होती है उसके 10 गुना कैंडिडेट को यहाँ पर कॉल लेटर जारी किया जाता है, लेकिन उतने फॉर्म यहाँ पर अप्लाई नहीं हुए, इसीलिए जो आपकी प्रोसेस है मैसन की वो बाद में जारी की जाएगी। तो यहाँ पर एक बात आपको नोट करनी क्या कि आपके जो फॉर्म की प्रोसेस थी यहाँ से हम देख सकते हैं कंप्लीट हो चुकी थी। दूसरा मैसन की जो प्रोसेस है वो आपके लेट करवाई जानी थी क्योंकि आपके फॉर्म कम अप्लाई हुए थे। इसके बाद जो आपके ग्रिफ की तरफ से अपडेट आई थी वो थी एक ट्वीट। इसमें आपने जो ग्रिफ है इन्होंने ये कहा था कि 30 जुलाई को जो आपकी लिस्ट आनी थी वो कुछ Reason के कारण आपकी अब नहीं आ पाई है और कब तक आएगी आपकी ये 30 जुलाई तक, कब तक? 30 जुलाई तक पोस्टपोन की जाती है, यानी कि 30 जुलाई तक आपकी लिस्ट अब जारी की जाएगी। ये कब आई थी आपकी अपडेट? ये आई थी आपकी 11 जुलाई को, लेकिन 12 जुलाई को ही एक नया नोटिस पब्लिश किया। इसमें उन्होंने क्या कहा कि आपकी जो लिस्ट आनी है वो कब आएगी, 20 जुलाई 2021 को, जो कि 30 जून को आनी थी, लेकिन आपकी ये नहीं आ पाई। अब इन्होंने Reason क्या दी है, देखिए पॉइंट नंबर एक में तो इन्होंने कहा है कि 28 जून को जो नोटिस आपका आया था जिसमें ये कहा गया था कि 30 जून का आपकी लिस्ट आएगी, उसके बारे में नोटिस है। नंबर दो पे देखिए जो मेन चीज़ है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इन्होंने नंबर दो में ये कहा है कि आपके जो फॉर्म है एप्लीकेशन फॉर्म, उनके अभी स्क्रूटनी चल रही है और देखिए अंडर प्रोसेस है, यानी कि अभी तक आपके जो फॉर्म है उनके स्क्रूटनी नहीं हुई है, वेरिफिकेशन नहीं हुआ है एप्लीकेशन फॉर्म का, इसीलिए आपकी जो लिस्ट है वो तीस जून को नहीं आ पाई और बीस जुलाई को आपकी लिस्ट आने वाली है। अब यहाँ से देखिए आपके दो चीज़ ग्रीफ की तरफ से निकल के आती हैं। पहला नोटिस में हमने आपको अभी दिखाया था कि वहाँ से एक बात हमें नंबर पॉइंट नंबर चार जो दिया गया था वहाँ से एक बात क्लियर हो जाती है कि तीस जून को अगर इनको लिस्ट आपकी पब्लिश करनी थी और इन्होंने सेंटर भी बना दिए थे कि किन पोस्ट का एग्जाम ग्रीफ सेंटर पुणे में होगा और किन आपकी जो पोस्ट है इनका एग्जाम अलग जगह होगा, तो वहाँ से एक बात क्लियर हो जाती है कि जितने भी आपके एप्लीकेशन फॉर्म थे वहाँ पर आपके एप्लीकेशन फॉर्म के जो वेरिफिकेशन वगैरह थी, स्क्रूटनी थी, वो कंप्लीट हो चुकी थी। लेकिन यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पब्लिश किया यहाँ पर उन्होंने फिर से अलग बात बोल दी है, क्या कि आपके एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो अंडर प्रोसेस है। तो यहाँ से देखिएगा हम आपकी दो चीज़ें लेकर चल सकते हैं। पहला, आपकी जो मेसन की पोस्ट है उसके बारे में आपको पता है कि मेसन के जो फॉर्म है वो कम अप्लाई हुए थे, ऐसा इन्होंने पहले नोटिफिकेशन में कहा था, जो कि हमने आपको दिखाया है। लेकिन इस नोटिस में जो सबसे बड़ी एक नोट करने वाली बात है वो ये है कि इन्होंने किसी भी पोस्ट का जिक्र नहीं किया है। तो यहाँ से हम एक एक्सपेक्टेशन ये कर सकते हैं कि आपके जितने भी पोस्ट हैं, चाहे वो मेसन की हो, चाहे स्टोर कीपर टेक्निकल की हो, या फिर किसी भी पोस्ट की अगर हम बात करें, उनके जो एडमिट कार्ड है वो एक साथ आने वाले हैं। क्योंकि इन्होंने ये कहा है कि जितनी भी आपकी एप्लीकेशन फॉर्म है, जिस भी आपकी पोस्ट के लिए, देखिए पोस्ट के लिए आपकी जितनी पोस्ट जारी हुई थी उन सभी के जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो अंडर प्रोसेस है, यानी कि यहाँ पर आपकी जो मेसन है वो भी इसमें काउंट कर ली जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि ये चांस बन जाता है कि आपकी मेसन की जो भर्ती है, पहले जो नोटिस में जो आपको ये लग रहा था कि बाद में प्रोसेस आपकी जारी की जाएगी, तो केवल एक एक्सपेक्टेशन ये कर सकते हैं कि हाँ मेसन की भर्ती भी यहाँ पर आपकी एक साथ कंडक्ट करवाई जाएगी, यानी कि बीस जुलाई को जो आपकी लिस्ट आनी है उसमें आपके जो मेसन है या फिर स्टोर कीपर टेक्निकल है, जितनी भी सात पोस्ट आपकी जारी हुई हैं उन सभी की जो प्रोसेस है वो आपकी जारी कर दी जाएगी, आपकी लिस्ट जो है वो पब्लिश कर दी जाएगी। एक बात और कि बीस जुलाई को लिस्ट आएगी या फिर नहीं, तो देखिए जैसा कि पहले नोटिस में लिखा था सेम वही चीज़ यहाँ पर लिखी है कि एक्सपेक्टेड है। देखिए now expected कहने का मतलब ये है कि अब भी बिल्कुल कंफर्म नहीं है कि बीस जुलाई को आएगी या फिर नहीं, लेकिन हमने पहले भी आपको कहा था जब तीस जुलाई को आपकी लिस्ट नहीं आई थी तब हमने कहा था कि प्लीज़ वेट कीजिए, दस से ग्यारह तारीख तक आपको ज़रूर से ज़रूर कोई ना कोई अपडेट मिल जाएगी लिस्ट को लेकर। सेम वैसा हुआ, ग्यारह तारीख को नोटिस आपका एक ट्वीट आ गया था और बारह को आपको नोटिस भी आ गया था। अब वही बात हम आपको कह रहे हैं, मैंने कहा था कि बीस जुलाई को लिस्ट आएगी, लेकिन तीस जुलाई को कंफर्म है, तीस जुलाई से पहले पहले तीस जुलाई से पहले आपकी जो लिस्ट है वो जारी कर दी जाएगी सभी पोस्ट की, जितनी भी आपकी पोस्ट है उन सभी की जो एडमिट कार्ड की लिस्ट है, जो कट ऑफ वो आपके जारी कर दी जाएगी। तो बीस जुलाई आपको वेट करना है, बीस जुलाई अगर नहीं आती है तो तीस जुलाई को कन्फर्म की लिस्ट आ जाएगी।
इसके अलावा इस भर्ती में जो सबसे बड़ी आपकी वैकेंसी है वो है SKT की, यानी कि स्टोर कीपर टेक्निकल की। तो इसकी कट ऑफ क्या रह सकती है देखिएगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आप general S C S T O B C, यहाँ पर जो एक एवरेज में कट ऑफ आपको बताता हूँ वो आपकी 68%। अगर 67 से 68% से ऊपर आपके नंबर हैं, चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आपका जो वेरिएशन है 2 से 3% का आपको हर एक जो आपकी कैटेगरी उसमें देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो एक एवरेज कट ऑफ है वो आपकी 68, अगर आपके 68 टू 70% हैं या फिर उससे ऊपर आपके नंबर बन रहे हैं तो आप श्योर हो जाइए कि SKT का जो आपका एडमिट कार्ड है वो जरूर से जरूर आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि आपको पता है कि जो SKT की आपकी वैकेंसी है, पहला Reason तो ये आपके सबसे ज़्यादा वैकेंसी SKT की है, दूसरा आपकी जो पोस्ट है वो आपकी इंक्रीज कर दी गई थी, यानी कि जो ग्रिफ है उसको ज़रूरत है अभी आपके SKT के पोस्ट के लिए, तो वहाँ पर आपको ज़्यादा कैंडिडेट को बुलाने के चांस बन जाते हैं। सेकंड आपका ये Reason बनता है कि आपके जो एग्जाम होने वाले हैं SKT के वो वेरियस लोकेशन पर होने वाले हैं, यानी कि ज़्यादा कैंडिडेट आपके बुलाए जाएंगे। इसीलिए ही अगर कम कैंडिडेट बुलाए जाते तो पुणे ग्रिफ सेंटर पुणे में आपका एग्जाम हो जाता, लेकिन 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 बहुत सारे कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, इसीलिए जो आपका एग्जाम है वो एक जगह न होकर वेरियस लोकेशन में किया गया, यानी कि अलग अलग यूनिट में किया गया है। तो ये कुछ Reason बनते हैं जो SKT cut off उसके कम जाने के। तो ये कुछ डाउट थे जो कि आपके ग्रेफ की भर्ती को लेकर बन रहे थे। उम्मीद करते हैं कि जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर इस भर्ती के बारे में कोई भी आपका डाउट है, कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, अपने कोई भी डाउट को आप पूछ सकते हैं, आपके हर एक डाउट का जवाब दिया जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और आगे के छोटे से छोटे और बड़ी से बड़ी अपडेट के लिए आपके अपने चैनल SCSS_EK JID को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जुड़े रहिएगा। Thanks for watching, keep supporting. जय हिंद।